mutual fund से Jald Se Jald crorepati kaise banein, आखिर कौन से वो सीक्रेट्स हैं जिसकी वजह से हम crorepati बन सकते हैं अपने लाइफ में, और वो भी mutual fund से जितनी जल्दी पॉसिबल हो। कवर करूंगा डिटेल में इस वीडियो में, अंत तक बने रहिएगा। बहुत सारे अलग-अलग सीक्रेट्स पे बात होगी। 30 की उम्र में अगर आप हैं, 40 की उम्र में हैं, 50 की उम्र में हैं, तो आपके फर्स्ट crores किस तरीके से आएंगे और आप कैसे वेल्थ बनाएंगे। कैलकुलेटर भी साथ में मिलेगा इस वीडियो के, सो कैसे यूज करना है, क्या-क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, लास्ट तक बने रहिएगा इस वीडियो में, ताकि 10 साल में कैसे आप crorepati बन सकते हैं आपको दिखे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसको शेयर करिएगा ताकि आपके चाहने वाले, आपके जानने वाले भी हो सकें आपके साथ अमीर। Hi, I am Viplav Majumdar, I am founder of Plan Your World Training Academy Private Limited. ये एक स्टार्टअप है। आप अपने जीवन में अपनी ही सेविंग्स से आप कैसे वेल्दी हो सकते हैं, इसके लिए हम आपको फाइनेंशियल एजुकेशन देते हैं और that is covered in Money IQ class from Tuesday to Thursday at 7:30 PM। और यहाँ पे आप सीखते हैं wealth creation के रूल्स। आप जानते हैं कि कौन-कौन से इन्वेस्टमेंट्स गलत होते हैं लाइफ में आपके लिए, क्योंकि कोई स्टैंडर्ड रूल नहीं होता। As per financial planning last 17 years में देख रहा हूं कि कोई भी अच्छा इन्वेस्टमेंट नहीं होता या खराब। आपकी सिचुएशन में जो चीज़ अच्छी हो, आपकी सिचुएशन में जो चीज़ आपके लिए वेल्थ क्रिएट करा दे, जो आपकी फाइनेंशियल सक्सेस करा दे, वो आपके लिए अच्छा। सो रिटायरमेंट कैसे आप अचीव कर सकते हैं कम से कम समय में, ये सारी चीज़ें आप डिस्कस करते हैं सिर्फ 3 दिन में मेरे साथ लाइव वर्कशॉप में, and it is available to you at just 299। और अगर आपके पास समय की कमी है, you can go for my recorded session, और recorded session के साथ में आपको मिलती है मेरी ई बुक। ये दोनों चीज़ें आपको मिलती हैं 499 में, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं। अपने जानने वालों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि वो भी इसका फ़ायदा ले सकें। आइए इस वीडियो में हम आगे चलते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है। सो, हमारा ऑब्जेक्टिव है बहुत सिंपल कि आप अपनी वेल्थ क्रिएट कर पाएँ, आप crorepati हो पाएँ, चाहे आपकी एज 30 साल हो, 40 साल हो, 50 साल हो। सो 10 सालों में कैसे हो सकता है, अगर आप 40 के हैं तो भी, 50 के हैं तो भी, और आपकी लाइफ में मीनिंगफुल वेल्थ क्या होगी। इस वीडियो में हम क्या-क्या बात करेंगे ये डिटेल में है। सो वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है तो वीडियो को सेव कर लीजिए, अगर वक्त की कमी है तो आप बाद में देख लीजिएगा उसको सेव करके। हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि आपकी सेविंग्स, क्योंकि ये वो फैक्टर्स हैं जो आपको crorepati वेल्दी बनाने में बहुत इंपॉर्टेंट है, और साथ में जो कैलकुलेटर है वो भी डिटेल में डिस्कस होगा। सो हम लोग सेविंग के ऊपर बात करेंगे आज की, then one time investment, mutual fund scheme, risk क्या-क्या होगा हमारे पास, डायरेक्ट और रेगुलर प्लान किस तरह से चुनें, कैलकुलेटर के बारे में हम बात करेंगे, how it can fail, so उसको भी हमको किस तरह से प्रोटेक्ट करना है, जो पॉइंट्स हैं जिसको कि हमें बचाना है, जिससे वेल्थ हम प्रोटेक्ट कर सकें और इस स्ट्रैटेजी को अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट कर सकें आपकी लाइफ में, and what is the way to ensure your wealth. So ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहला पॉइंट आता है सेविंग्स। सो मंथली सेविंग आपकी क्या है, क्योंकि वेल्थ बनाना है तो फ्रेंड्स एक चीज़ बहुत क्लियर है कि आपकी वेल्थ बनाने के लिए जो भी आपकी सेविंग है आज की, और जो फ्यूचर की सेविंग्स हैं, ये सारी चीज़ें मिला के ही आप अपने आप में जब इसको सही दिशा में इन्वेस्ट करेंगे राइट फाइनेंशियल प्लानिंग के साथ, तभी आपकी वेल्थ बनेगी। So whatever the age you are today, 30, 40, 50, जो भी आपकी एज है, इसके अकॉर्डिंग ही आपको इन्वेस्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी, ये बात बिल्कुल तय है। सो, आज की आपकी सेविंग्स क्या है, आपकी सेकंड नंबर पे आपकी फैमिली में जो भी लोग अर्निंग हैं या नहीं अर्निंग है, वर्किंग है नहीं वर्किंग है, सो उनकी भी आपको वेल्थ साथ में जोड़ना पड़ेगा, because it's always about your family. Then आपकी भविष्य की सेविंग्स क्या है, so that is depending on your career. So career में जितने साल बचे हों, जो आपके पास ग्रोथ का मौका आपको दिख रहा हो करियर में, ये उसके ऊपर भी निर्भर करेगा। सो बीच बीच में ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स आएंगे जिसको कि डिस्कस करता चलूंगा। लाइव सेशन में हम इनको ज़रूर डिस्कस करते हैं डिटेल में। देन बात आती है mutual fund स्कीम की। देखिए, mutual fund स्कीम में selection, so mutual fund scheme का एक छोटा सा पहलू यह आता है कि हमारे पास में इक्विटी फंड हो सकता है। जब मैं वेल्थ क्रिएट करने की बात करता हूं तो SIP is a very important tool for wealth creation. जब आपके पास पैसे की कमी है, आप रेगुलर बेसिस पे थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इससे आपको सबसे ज़्यादा वेल्थ बनेगी। जब आपके पास पैसा बन जाता है, ये इसका रिवर्स आपको नुकसान भी दे सकता है इक्विटी। सो शेयर बाजार किस तरह से चलती है ये आप मेरी दूसरी वीडियो से देख सकते हैं, एसआईपी के ऊपर डिटेल में वीडियो है उसकी। बट पॉइंट इज, आप कम प्राइस में यूनिट्स को लेते हैं सेम स्कीम की और उसके बाद उसको एक अरसे बाद आप उसको सेल करते हैं। सो लॉन्ग रन में आप अगर देखें 5 साल 10 साल, सो आप आइडियली अगर मान के चलें 7-8 साल के लिए आप एसआईपी रखते हैं तो वही आपको एसआईपी करनी चाहिए, वरना नहीं करनी चाहिए। दूसरी बात, आप large cap, mid cap, small cap, आपके पास में ज़्यादा टेन्योर है तो आप ज़्यादा टेन्योर के अकॉर्डिंग आप रिस्क ले सकते हैं। सो रिस्क का पर्पस क्या है, बहुत सिंपल सा यहाँ पे देखिए, हमें नहीं पता कि शेयर बाजार रिटर्न कब देगा। हम एक बात जानते हैं कि लंबे समय तक अगर आप होल्ड करते हैं तो आपको रिटर्न दे देगा। सो इकोनॉमी का रिटर्न अगर आप मान के चलिए कि इकोनॉमी का जो भी रिटर्न आएगा उसमें जो भी जीडीपी है प्लस inflation, इतना रिटर्न अगर आप ले लें तो यही आपका शेयर बाजार का रिटर्न है। इसमें आप 2% स्मॉल कैप का और जोड़ सकते हैं, मिड कैप का 1% और जोड़ सकते हैं। सो सिंपली ये रिटर्न आप मान सकते हैं। सो अगर आप ये मान के चलें कि 12 से 15% का रिटर्न ओवर द पीरियड होगा, सो ये नहीं पता कि ये कब होगा। हो सकता है पांचवें साल इस जगह पे हो, हो सकता है उसके बाद का समय में यहाँ पे हो, फिर यहाँ पे हो, हमारे निकालते हो यहाँ हो। सो ये डिपेंड करता है। बट ये देखा गया है कि लंबे समय तक जब आप रखते हैं तो वैल्यूएशन आपको अच्छी मिलती है शेयर बाजार के अंदर। सो इसलिए इस कैटेगरी को यूज कर सकते हैं और जो भी पैसा आपको शॉर्ट टर्म में निकालने की जरूरत पड़ सकती है उस पैसे को इसमें नहीं डालना चाहिए। सो आप large cap, Mid cap and small cap में से आप अपने लिए चुन सकते हैं। दूसरा, रिस्क के साइड बस इतना बोल सकता हूं कि अगर आपको दिखता है कि 10 साल बाद बाजार नीचे की है तो आपको वेट करने की ज़रूरत है, पैनिक में कुछ भी सेल करने की ज़रूरत नहीं है। और इसीलिए आइडियली किस डेट पे आपको पैसा निकालना है उसके अकॉर्डिंग फाइनेंशियल प्लानिंग ही करनी चाहिए। यहाँ हमारा टॉपिक है कि Jald Se Jald Crorepati Kaise Banein, तो हम उसके ऊपर बात कर रहे हैं। देन डायरेक्ट और रेगुलर, डायरेक्ट और रेगुलर प्लान में फ़र्क क्या है? देखिए, रेगुलर प्लान में आप कमीशन देते हैं। एक बार आपने अगर प्रोडक्ट खरीदा है, इन्वेस्ट किया है, आप इस पे कमीशन डेली बेसिस पे देते हैं। एक बार का इन्वेस्टमेंट है, पूरी ज़िंदगी जब तक इन्वेस्टमेंट रहेगा तब तक आप इस पे कमीशन देंगे। मान लीजिए आपने यहाँ पे 10 लाख रुपए लमसम लगा दिए, तब भी आप इस पे कमीशन देते रहेंगे जब तक ये पैसा रहेगा। और अगर 10 लाख के 9 लाख हो गए तो भी आप कमीशन दे रहे हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। सो 10 के 15 हो जाए चाहे 10 के 5 हो जाए, आपका जो भी अमाउंट होगा उसके ऊपर आपको कमीशन देना पड़ता है पूरी जिंदगी। सो ये अपने आप में बहुत नुकसान करता है। अगर छोटा फंड है आपका सो आप खुद मैनेज कर सकते हैं, you can invest in direct plans. So every scheme has regular plan और every scheme has direct plan. लोग अक्सर बोलते हैं मेरे से कि इसमें डायरेक्ट प्लान में ऑलरेडी स्कीम की एनएवी महंगी होती है तो इसलिए आपको यूनिट कम मिलती है। यूनिट कम होने से आपके रिटर्न पे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि टोटल वैल्यू पे ही परसेंटेज में आपको वैल्यू मिलती है। सो आपने अगर 1 लाख रुपए इन्वेस्ट किए हैं दोनों स्कीम्स में, पोर्टफोलियो ग्रो करेगा तो डायरेक्ट में जो भी रिटर्न आएगा रेगुलर में उससे लगभग 1 से सवा परसेंट कम आएगा। ये बात मन में एकदम क्लियर रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अब हम चलते हैं अपने कैलकुलेटर के ऊपर। ये कैलकुलेटर स्पेशली मैंने बनाया है आपके लिए ताकि आप इसको यूज कर सकें और इसका लिंक भी आपको मिल जाएगा। MONEY IQ CLASS का जहां पे लिंक है वहीं पे आपको इस कैलकुलेटर का भी लिंक मिल जाएगा and it is unique. So ये कैसे काम करता है कैलकुलेटर, इसमें आप अगर देखें तो ये जो येलो में है, लाइट येलो में, इसी को आपको फिल करना है। सो आप, हमने ये माना है कि आपके करियर में आपकी ग्रोथ ले रहे हैं। सो हम 30 साल, 40 साल, 50 साल, तीन कैटेगरी पे हम इसको कैलकुलेट करने वाले हैं। सो 10% का ईयरली हमने ग्रोथ माना है। सो इस साल अगर आप कोई अमाउंट इन्वेस्ट कर रहे हैं एसआईपी में, सो अगले साल आप उस अमाउंट को 10% से बढ़ा देंगे। मंथ्स में आप यहाँ पे 360 ले सकते हैं, मिनिमम 12 महीने लेने पड़ेंगे। सो आप मंथ्स इसको फिल कर लीजिए। सो 30 साल का व्यक्ति है, हम 360 महीने हमने ले लिए हैं यहाँ पे। अब आप अगर देखें तो यहाँ पे हमारे पास 360 मंथ्स हैं। एसआईपी का अमाउंट मैं ले लेता हूँ यहाँ पे लगभग 5000 रुपये का। सो ये मैंने ले लिया 5000 रुपये। टॉपअप यहाँ पे मैंने हटा दिया है।
सो, आप अगर देखें पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी है, आप लगातार का जो अमाउंट है वो बढ़ा रहे हैं हर साल दस परसेंट से, और ये यहाँ पे आपने टॉपअप कर दिया दस दस हज़ार रुपये। सो आपकी वैल्यू बनती है जा करके six crore seventy three lakhs rupees पंद्रह परसेंट के रिटर्न पे आप इसको भी बदल सकते हैं। आप अगर देखें इसी को अगर आप रेगुलर प्लान में करते हैं तो मैं थर्टीन पॉइंट सेवन फाइव ले लेता हूँ, तो क्या फ़र्क पड़ेगा, पाँच करोड़ पचास लाख, छः करोड़ तिहत्तर लाख। You need to decide कि आप क्या करने वाले हो। यहाँ पे मैं इसको वापस से पंद्रह परसेंट कर दे रहा हूँ और पंद्रह परसेंट करते ही छः करोड़ तिहत्तर लाख की वैल्यू आती है। आप अगर देखें दस दस हज़ार का टॉपअप है, यहाँ पंद्रह हज़ार का टॉपअप है। सो आप इसको चाहें तो हटा भी सकते हैं। आपने यहाँ पे अगर बात करता हूँ तीस साल की तो तीस साल में ये वैल्यू आती है। अब ये सेल आपको क्या दिखाता है, value of six crore seventy three lakhs at that time is equal to आज का एट्टी एट लैक्स। तो दोस्तों ये अमाउंट भी अपने आप में आज अगर आपके पास अट्ठासी लाख रुपया एक साथ है तो it is not a small amount. अब इसी को हम चेंज कर लेते हैं, इसको हम कर लेते हैं एक सौ बीस महीना, और एक सौ बीस महीना करते ही यहाँ पे ये इक्कीस लाख होता है। सो हमें इन्वेस्टमेंट बढ़ाने की ज़रूरत पड़ेगी। मैंने शुरू में ही कहा था कि करियर के ऊपर डिपेंड करता है। सो आप अगर इसको दस हज़ार करते हैं तो ये वैल्यू आपके सामने है, हम यही मान के चलेंगे कि आपके एस I P आप बढ़ा रहे हैं। सो यहाँ पे आप इसको कर सकते हैं पंद्रह हज़ार कर दीजिए, आपके सामने वैल्यूज़ हैं। सो टाइम और आपके पैसे के अकॉर्डिंग आप खुद इस पर से कैलकुलेट कर सकते हैं। बट ये अमाउंट निकलेगा नहीं निकलेगा, अगर ये एक करोड़ भी है तो क्या आप इस एक करोड़ को निकाल पाएंगे नहीं निकाल पाएंगे, यहां तक बनेगा नहीं बनेगा, ये बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, वो भी डिटेल में डिस्कस करूंगा। सो इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा कि क्या फर्क पड़ेगा। यहां पे मैं ले ले रहा हूं दो सौ चालीस महीने, तो ये बन जाती है वैल्यू थ्री करोड़। मैं इसको दस हजार कर देता हूं। सो दस हज़ार पे बनती है दो करोड़ साठ लाख रुपए। सो ये भी अपने आप में एक सम्मानजनक वैल्यू है, लेकिन अगर इसकी ट्वेंटी इयर्स के बाद बात करूं तो ये लगभग आज का सड़सठ लाख के बराबर है। सो अपने आप में एक वेल्थ के हिसाब से बेहतर है inflation के साथ। अब मैं देखता हूं इसको कि अगर आपकी एज फोर्टी है तो क्या फर्क पड़ेगा। फोर्टी है तो फर्क ये है आपके पास पीएफ भी है, आपके पास इंश्योरेंस प्लान्स भी हैं, आपके पास एफडीज भी हैं, बहुत सारे खराब प्लान्स हैं जो कि आपको नुकसान देते हैं और आपके पास में inflation से कम रिटर्न बनता है। दोस्तों अगर आप inflation से कम रिटर्न बना रहे हैं तो जीवन में आपकी वेल्थ नहीं बनने वाली है। सो आपको क्या करना चाहिए, आपको करना पड़ेगा कंसोलिडेशन। आपको अपने हर एक इन्वेस्टमेंट को चेक करने की जरूरत है। रिस्क है, सो, जो पैसा आपको शॉर्ट टर्म में जरूरत है उसको आप एफडीज में रख लीजिए, जो पैसा आपका लॉन्ग टर्म का है उसको तो आप यूज कर सकते हैं वेल्थ के लिए। सो, अगर मैं बोलूं कि जल्द से जल्द 10 साल में 1 करोड़ बना लीजिए, 2 करोड़ बना लीजिए, ऐसे नहीं होता। आपके जीवन में रिस्क है, आपके जीवन में इमरजेंसी का पैसा चाहिए, बच्चों को सेटल करना है, बहुत सारे गोल्स हैं। सो, आप खुद तय करेंगे कि आपके लिए अच्छा इन्वेस्टमेंट कौन सा है, बुरा इन्वेस्टमेंट कौन सा है। It is time based, nothing is good और बैड, आपकी सिचुएशन में जो भी सूट करे। सो, मैं ये मान लेता हूं यहां पे आप 5 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं। सो, 5 लाख रुपए का आपने इन्वेस्टमेंट किया और मैंने यहाँ पे ले लिए हैं 120 महीने टोटल में। सो, 120 महीने पे अगर मैं 10,000 के इन्वेस्टमेंट पे जाता हूँ, सो आपके सामने है कि 5 लाख रुपए यहाँ पे था और इसको मैं बढ़ा देता हूँ, 15,000 रुपये करता हूँ तो देख लेते हैं 79,000। अगर मैं 20,000 रुपये कर देता हूँ, सो 20,000 में आपके सामने है 98 लाख रुपीस। आपको खाली करना ये पड़ेगा, आपको यहाँ पे कंसोलिडेशन करना पड़ेगा। जो भी खराब इन्वेस्टमेंट आपके पास में है, at the age of 40 you have some assets, आपने गलत इन्वेस्टमेंट जो भी किए उसको स्ट्रीमलाइन कर लीजिए। अब मैं चलता हूं 50 की एज वालों पे, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि ये कैसे फेल होता है। क्योंकि अगर इसकी मैं बात करूं एक अमाउंट बनाने की, तो ये अमाउंट तो अपने आप में बहुत बड़ा बन सकता है कैलकुलेटर पे, लेकिन जीवन में कैसे निकले, आप इसको अपने अकाउंट में कैसे लें, किस तरीके से इंश्योर करें कि ये आपको मिले, इसके ऊपर भी बात करूंगा। सो, अगर आपकी उम्र है 50 साल, मैंने यहाँ पे ले लिया है कि आप 25,000 की एसआईपी कर सकते हैं। सो 25,000 की एसआईपी की हमने, 5 लाख रुपए का हमने टॉपअप की जगह हम इसको 10 लाख का टॉपअप कर सकते हैं। सो 10 लैक्स का करता हूँ, 25,000 के एसआईपी और 10 लैक्स का टॉपअप अगर हमने लिया है तो हमारे सामने फिगर आती है 1 crore 37 lakhs रुपीस आपके पास, और इसकी वैल्यू होती है आज की डेट में लगभग 70 लाख रुपए। सो अगर मैं इसको 5 लाख भी करता हूं तो भी आपके पास में ठीक ठाक अमाउंट रह जाता है 1 करोड़ 16 लाख, और inflation के बाद भी it is 60 lakhs rupees. So अगर ये 60 लाख रुपए अपने आप में है तो भी आपको दिखता है कि एक ठीक ठाक कॉर्पस आपके पास हो गया। बट ये ठीक ठाक नंबर है क्या? क्या ये नंबर आपकी लाइफ में पूरा पड़ेगा? क्या ये वाकई में अमाउंट बनेगा? आइए हम चलते हैं अपनी पीपीटी पे। ये फेल किस तरह से हो सकता है? आपके जीवन में बहुत सारी चीजें हैं जो आपके जीवन में बची हुई हैं। आपका ये लाइफ का ग्राफ है। सो, आप अगर 30 की उम्र में हैं, आपके सामने बहुत सारे खर्चे हैं। मैं कह सकता हूं मेरे पिताजी अगर मेरे ऊपर कोई खर्चा नहीं करते तो अरबपति होते। अगर आपके पिताजी आपके ऊपर खर्च नहीं करते तो बहुत सारे पैसे होते। सो, आप पैसा इकट्ठा करते हो लाइफ में, आप 40 की एज पे हो चाहे 50 की एज पे हो, आपके सामने बहुत सारे काम हैं। ऐसा नहीं होता कि आपने इन्वेस्टमेंट शुरू किया और कभी आपको निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। टीवी पे या यूट्यूब पे ये सुनना बड़ा अच्छा लगता है कि आपके पास इतने करोड़ों हो सकते हैं, लेकिन खर्चे आपके जीवन में हैं। बच्चों की फीस देनी पड़ेगी, उनकी शादी होगी, उनका सेटलमेंट होगा, आपका रिटायरमेंट होगा, पैसे निकलेंगे। तो क्या इतना अमाउंट अकाउंट में हो पाता है? क्या mutual fund में इतना पैसा हो पाता है? सत्रह सालों से देख रहा हूं, जब आप फंड बना रहे होते हो उसी एसआईपी से विड्रॉल लेने की जरूरत पड़ती है क्योंकि घर में कोई काम है। सो, आप इसको किस तरह से करते हैं और फेल कहां पे होती हैं चीजें? फेल होती हैं फ्रेंड्स जब हम इन पैसों को लगातार ये मान के चलते हैं कि ये तो हमने छोड़ दिया और वहां से हमें जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अचानक घर वाले बोलेंगे ये वाली जरूरत है, आपको भी दिखेगा ये जेन्युइन जरूरत है, करना है, बच्चों की फीस देनी है, आप विड्रॉ कर लोगे। सो, ऐसी कंडीशन में आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है कि आपको गोल्स को ट्रैक करना। आप थर्टी पे हो, फोर्टी पे हो, आप फिफ्टी पे हो, आपके सामने कुछ गोल्स हैं, लोन्स का रिपेमेंट, सो लोन्स आपको वापस करने हैं, आपके सामने है बच्चों का higher education, so higher education के पैसे भी आपने भरने हैं बच्चों के। देन आपके पास में है बच्चों का सेटलमेंट, सो सेटलमेंट के भी पैसे आपको देने हैं। देन बच्चों की मैरिज से रिलेटेड होगा, और उसके बाद अगर मैं बोलूं तो आपका अपना रिटायरमेंट। फ्रेंड्स, एक बात बहुत सिंपल सी है, क्या है वो? सिंपल सा पॉइंट यह है कि जो भी आप करोगे करोगे अपनी सेविंग्स से ही। अब इसमें रिटायरमेंट के पैसे कौन से हैं, इसमें बच्चों के पैसे कौन से हैं, इसमें लोन का पैसा कौन सा था, बहुत सारे अलग-अलग डिसीजंस आप लाइफ में लेते हैं। लेकिन जब आप ये सोचते हैं कि मैं एक एसआईपी ले लूं, काम हो गया, अरे पूरी दुनिया ये चाहती है कि भैया आप सेविंग करते हो, ठीक है, देख लेते हैं क्या चाहते हैं लोग। सो मार्केट में कौन-कौन लोग हैं, एडवाइजर्स हैं, आप पूछते किससे हो कि आपको इन्वेस्ट करना है, आपने यूट्यूब से देख लिया, गूगल से देख लिया, कभी सच नहीं पता चलेगा, कभी नहीं पता चलने वाला। आपने mutual fund एडवाइजर से पूछ लिया, पोस्ट ऑफिस एजेंट, किसी से भी पूछ लिया, हर किसी को क्या चाहिए, आप सबसे ज्यादा पैसा इनके साथ इन्वेस्टेड रखो और पूरी जिंदगी इन्वेस्टेड रखो, आप खाना खाओ चाहे ना खाओ। सो दे आर इंटरेस्टेड कि ये पैसा आपके पास बना रहे और पूरी जिंदगी रहे। आपका इंटरेस्ट क्या है, आपके घर लोन मुक्त हो जाए, बच्चे हमेशा सेफ रहें, आपका करियर जैसा भी हो, आपके लाइफ में आपके घर का बजट लगातार सही चलता रहे, रिटायरमेंट के बाद भी बच्चे आपके सेटल हो जाएं, आपकी जिंदगी रहे प्रॉस्पेरस, आपके पास फंड्स की कभी कमी ना हो। ये सब क्या किसी एक प्लान में पॉसिबल है? क्या किसी एक एसआईपी से पॉसिबल है? आपको इमरजेंसी फंड भी चाहिए, आपको दो साल के लिए पैसा डालना है तो वो पैसा भी आपको रिक्वायरमेंट होगा।
This can be through financial planning only, क्योंकि बाकी सबको अपना प्लान बेचना है। And this can be done by you with financial literacy. आप अगर अपने पैसे को बचाते हो और आप नहीं पढ़ते हो तो फिर प्रॉब्लम है। इसीलिए आपको पढ़ने की ज़रूरत है। अगर आपको सिर्फ और सिर्फ इसको जानने में इंटरेस्ट है कि 1 करोड़, 2 करोड़, 4 करोड़ कैसे बनेंगे, ये कैलकुलेटर आपके पास में है, आप उससे कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको वाकई फाइनेंशियल सक्सेस चाहिए अपनी लाइफ में तो लिंक्स आपके पास डिस्क्रिप्शन में है। 17 सालों के एक्सपीरियंस के साथ आपको पढ़ाऊंगा फाइनेंशियल प्लानिंग के वो तरीके जिससे आप वेल्थ क्रिएट कर पाएंगे, वो तरीके जिससे आप अपने लग्जरी बिल्स दे सके, 5 से 7 साल में रिटायरमेंट होने के क्या तरीके हैं, क्योंकि सिर्फ इन्वेस्टमेंट से काम नहीं चलेगा। टैक्स प्लानिंग, इंश्योरेंस, हर एक चीज आपको जानने की जरूरत है ओवरऑल wealth creation करने के लिए और फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए। 5 से 7 साल में आपका फाइनेंशियल फ्रीडम इज पॉसिबल अगर आप पढ़ लो तो। For my live session and recorded session, links are in the description. Start learning now.